इंटरनेशनल टैक्सेशन क्या होता है? देखो, पहले इसको ध्यान से समझो। इंटरनेशनल टैक्सेशन वो होता है जहाँ पे एक रेसिडेंट एक नॉन रेसिडेंट वाले कंट्री से ट्रांजैक्शन करता है। जैसे अगर हम लोगों का होम कंट्री है इंडिया और हम लोग ट्रांजैक्शन कर रहे हैं इंडिया के बाहर, तब हम लोग बोलते हैं कि ये इंटरनेशनल टैक्सेशन मतलब इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन है ये। अगर हम लोग इंडिया के हैं और ट्रांजैक्शन मतलब कोई भी परचेज या सेलिंग एक्टिविटी हम लोग कर रहे हैं यूएसए में या फिर यूके में मतलब इंडिया के बाहर आउटसाइड इंडिया तो हम लोग बोलेंगे वो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन किए हैं और इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन के ऊपर इंटरनेशनल टैक्सेशन अप्लाई होता है। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है? इंटरनेशनल टैक्सेशन कर रहे हैं ट्रांजैक्शन तो कर रहे हैं, पर प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि कुछ लोग क्या करते हैं, जैसे सोचो एक्स है यूएसए का, एक्स लिमिटेड है यूएसए का और वाई लिमिटेड है इंडिया का। हम लोग एक सेल दिखा रहे हैं, हम लोग सेल दिखा रहे हैं थर्टी करोड़ का यूएसए में और वही परचेज कर रहा होगा यूएसए का पर्सन थर्टी करोड़ में, तो हम लोगों का नेट प्रॉफिट कितना आ रहा है? टेन करोड़। मतलब बहुत सारा ट्रांजैक्शन है, उसमें हम लोगों का नेट प्रॉफिट आ रहा है टेन करोड़। बट जब इसको पता किया गया तब पता चला कि जब हम लोग इसी सामान को इंडिया में सेल करते थे तो सिक्सटी करोड़ में सेल करते थे। मतलब अगर डोमेस्टिक सेल करते, डोमेस्टिक सेल करते मतलब इंडिया के अंदर जेड लिमिटेड को अगर हम लोग ये सेल करते तब हम लोग इसको सिक्सटी करोड़ में सेल करते। ऐसा असेसिंग ऑफिसर को लगता है। Assessing as per assessing officer मतलब एओ मतलब असेसिंग ऑफिसर। तो असेसिंग ऑफिसर ने क्या डिटेक्ट किया कि इंडिया का पर्सन है वाई और वो सेल कर रहा है यूएसए के एक पर्सन को थर्टी करोड़ में कुछ सेल कर रहा है, और जब वही इंडिया का आदमी इंडिया में सेल करता है तो सिक्सटी करोड़ में करता है। तो पहला क्वेश्चन ये उठता है कि तुम जब वही चीज इंडिया में सेल करते हो तो बाहर तो तुमको बल्कि और ज्यादा में करना चाहिए था, तुम बाहर क्यों कम दाम में सेल किए हो? पहला क्वेश्चन रेज होता है। तो यहाँ एक्चुअली गवर्नमेंट को इससे क्या प्रॉब्लम है कि हम लोग ऐसा करते हैं? गवर्नमेंट का टैक्स में नुकसान होता है। अगर हम लोग दिखाते हैं कि हम लोग ये सेल बाहर किए हैं तो बेसिकली हम लोगों का कुछ टैक्स बाहर देना पड़ता है, कुछ टैक्स इंडिया में। तो ऐसे इंडिया में पूरा पूरी वो टैक्स देता, पर अब क्या होगा, वो कुछ टैक्स बाहर देगा तो गवर्नमेंट को रेवेन्यू लॉस हो जाता है, मतलब टैक्स कलेक्शन में डिक्री डिक्रीज होता है, टैक्स कलेक्शन विल डिक्रीज. तो ऐसा वो क्यों करता है? एक्चुअली ये जो कम में बेचता है वो इसलिए करता है क्योंकि यूएसए उसका रिलेटेड पार्टी रहता है। रिलेटेड पार्टी मतलब दोनों एक्स और Y associated with each other है। कोई तो रिलेशन है दोनों में मतलब एक्स लिमिटेड उसके लिए सिर्फ़ एक यूएस का आदमी नहीं है। ज़रूर वो उसका कुछ तो रिलेशन है उसके साथ। हो सकता है वो उसके कंपनी में थोड़ा सा स्टेक लेके रखा हो, कोई हिस्सा हो उसके कंपनी में, ऐसा कुछ तो रिलेशनशिप है जिसकी वजह से वो फॉरेन में सस्ते में बेच रहा है और अपना इंडिया में वो कम में बेच रहा है। अगर वो ये सेल को 60 करोड़ में लिखता तो उसका नेट प्रॉफिट यहाँ पे 40 करोड़ आता। अगर सेल 30 करोड़ से बढ़ जाता तो प्रॉफिट भी यहाँ पे 30 करोड़ से बढ़ के 40 करोड़ हो जाता। तो गवर्नमेंट को यहाँ पर नुकसान फील होता है। इसलिए यहाँ पे असेसिंग ऑफिसर को कुछ ट्रिकी लगता है। इसलिए वो जाता है यहाँ पर यहाँ पर पता करने का वो कुछ अब यहाँ पे क्या होता है तो गवर्नमेंट को निकालना होता है मतलब एओ को निकालना होता है, वो जो थर्टी करोड़ का सामान सेल किया है, उसका असली प्राइस निकालना होता है। तो असली प्राइस जो उसका रहता है, उसको ट्रांसफ़र प्राइसिंग कहते हैं, जो रियल एक्चुअल प्राइस उसका रहेगा। मतलब वो थर्टी करोड़ में सेल करता है फॉरेन में, इंडिया में सेल करता था साठ करोड़ में तो वो उसका ओरिजिनल प्राइस निकाल रहा है, कम से कम फॉरेन में उसको कितने में सेल करना चाहिए था। वो निकालने को कहते हैं ट्रांसफ़र प्राइसिंग निकालना। ट्रांसफ़र प्राइसिंग निकाला जाता है आर्म्स लेंथ प्राइस से। ट्रांसफ़र प्राइसिंग निकालने का टोटल सिक्स मेथड है। ट्रांसफ़र प्राइसिंग निकालने का टोटल सिक्स मेथड है। ट्रांसफ़र प्राइसिंग मतलब उस गुड्स का एक्चुअल प्राइस मतलब जब वो फॉरेन में उसको बेच रहा था तो कम से कम कितने में बेचना चाहिए था। मतलब असेसिंग ऑफिसर ये नहीं बोल रहा है कि उसको साठ करोड़ में ही बेचो। वो बोल रहा है कम से कम इतने में तो बेचो। वो कौन सा प्राइस है जिसमें वो बोल रहा है कम से कम इतना में तो बेचो? वो जो प्राइस है उसको कहते हैं ट्रांसफ़र प्राइसिंग। ट्रांसफ़र प्राइसिंग करना। Transfer pricing total six method है। हम लोग अभी पढ़ रहे हैं उसका एक मेथड आर्म्स लेंथ प्राइस, जिसको ए एल पी कहते हैं। ये कब एप्लीकेबल होगा? It is applicable when both are associated party. हम जब फॉरेन में बेच रहे हैं और कम दाम में बेच रहे हैं, तभी ट्रांसफ़र प्राइसिंग पिक्चर में आता है। अगर हम 60 करोड़ के सामान को उधर 60 करोड़ में ही बेच देंगे, अगर इंडिया में भी हम उसको 60 करोड़ में बेचते और फॉरेन में भी उसको 60 करोड़ में बेचते, तब गवर्नमेंट को इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली मेरा प्रॉफिट ठीक रहेगा। प्रॉब्लम तब क्रिएट हो रहा है जब हम इधर बेचते हैं उस सामान को 60 करोड़ में और फॉरेन में बेच रहे हैं उसको 30 करोड़ में। प्रॉब्लम तब हो रहा है। और ये हम क्यों बेच रहे थे उसको कम में? क्योंकि वो मेरा एसोसिएटेड पार्टी था, रिलेटेड पार्टी था। तो आर्म्स लेंथ प्राइस कब एप्लीकेबल होता है? जब दो कंपनी या दो आदमी एसोसिएटेड पार्टी है। तो यहाँ पर एक्स और वाई दोनों एसोसिएटेड था, इसलिए एएलपी अप्लाई हो रहा है।
अब एएलपी जब अप्लाई होता है तो दो तरीके से, एक हम लोग को सम में मिलेगा फेयर मार्केट वैल्यू, एक मिलेगा landed price charge from unrelated enterprise. तो अब हम लोग का ये है कि फेयर मार्केट वैल्यू पे ये चैप्टर नहीं बेस करता है। ALP can not be charge with fair market value, तो कभी भी फेयर मार्केट वैल्यू को नहीं देखेंगे एएलपी निकालते वक्त। हमेशा क्या देखेंगे, वो प्राइस जो हम अनरिलेटेड एंटरप्राइज से चार्ज करते। मेरा अनरिलेटेड पार्टी कौन था, जेड था। अनरिलेटेड पार्टी मेरा कौन था, जेड था, ये वाला आदमी था जो इंडिया का था, जिससे मेरा कोई मतलब नहीं था, जो मेरे लिए अनजान था, स्ट्रेंजर था, वो मेरे लिए अनरिलेटेड पार्टी है। अनरिलेटेड पार्टी को हम कितने में बेचते हैं, साठ करोड़ में। तो हम साठ करोड़ को कंसीडर करते हुए ही सम करेंगे। जब भी कोई सम करेंगे अनरिलेटेड पार्टी से जो चार्ज कर रहे हैं उसको कंसीडर करेंगे, इसलिए हम लिख दिए it is considered. Z limited is a domestic enterprise. Z limited कौन था, डोमेस्टिक था, मतलब इंडियन था, and it is not related to Y, और ये वाई से रिलेटेड नहीं था। So the price which would be charge to Z is landed price. तो वो जो प्राइस अनरिलेटेड पार्टी से चार्ज करते हैं उसको हम लोग लैंडेड प्राइस कहते हैं। रिलेटेड पार्टी कौन है, एक्स लिमिटेड। अनरिलेटेड पार्टी कौन है, जेड लिमिटेड। रिलेटेड पार्टी को वो कितने में सेल कर रहा है, तीस करोड़ में। अनरिलेटेड पार्टी को कितने में सेल करता है, साठ करोड़ में। जो जब वो रिलेटेड पार्टी को सेल करता है तो वो कोई वारंटी नहीं देता है, पर जब वो अनरिलेटेड पार्टी को सेल करता है तब वो वारंटी देता है। एक्चुअली क्या होता है, जो ऐसा करता है ना कि बाहर कम दाम में बेचता है और इंडिया में ज्यादा दाम में बेचता है, वो ये रीजन देता है कि हम इंडिया में इसलिए ज्यादा चार्ज किए थे क्योंकि हम फॉरेन में कोई वारंटी नहीं दे रहे थे, पर हम इंडिया में वारंटी देते हैं, इसलिए हम वारंटी का अलग से पांच करोड़ लेते हैं, इसलिए दाम बढ़ गया। In Z limited CIF is there. वो बोल रहा है कि यहाँ पे जब हम बेचते हैं तो मेरा कैरेज, इंश्योरेंस, फ्रेट ये सब हम ही बियर करते हैं, तो उसमें भी मेरा दो करोड़ लग जाता है। पर जब हम फॉरेन में बेचते हैं तो एफओबी है, फ्री ऑन बोर्ड है, वहां मेरा कोई पैसा नहीं लगता है। तो गवर्नमेंट बोलेगा ठीक है, तुम जो बोल रहे हो वही सही है, तुम यहाँ पे कितना चार्ज करते हो, साठ करोड़, एक बार के लिए उससे वारंटी कॉस्ट हटा दो पांच करोड़, एक बार उससे कैरेज का भी चार्जेस हटा दो दो करोड़, तभी तुमको फिफ्टी थ्री करोड़ पड़ता है। तो तुमको बाहर तो फिफ्टी थ्री करोड़ में बेचना चाहिए था, पर तुम कितने में बेचे, तुम तीस करोड़ में बेचे, तो तुम ट्वेंटी थ्री करोड़ तो कम ही में बेचे। तो tax shall be paid on increase in profit. तो ट्वेंटी थ्री करोड़ जो डिफरेंस अमाउंट है उस पे कम से कम टैक्स दो।
इसके बाद बोल रहा है हाँ इसके बाद हम लोग को बोल रहा है प्रॉफिट शिफ्टिंग।
हाँ मैम।
प्रॉफिट शिफ्टिंग क्या होता है? टैक्सेबल कंट्री होता है। देखो, दो तरीके का कंट्री होता है। एक को कहते हैं टैक्स हेवन। टैक्स हेवन होता है एक लोअर टैक्स रेट कंट्री होता है। जैसे हम टैक्स हेवन क्या होता है? टैक्स फ्री कंट्री, मतलब जहाँ पर टैक्स नहीं देना पड़ता है। बहुत सारा कंट्री है जहाँ पे टैक्स नहीं लगता, जैसे दुबई एक कंट्री है जो टैक्स फ्री कंट्री है। तो ऐसा बहुत सारा कंट्री है जो टैक्स हेवन है। तो इसका एग्जाम्पल समझो, ए लिमिटेड एक इंडियन कंपनी है, वो यूएसए को एक्सपोर्ट कर रही है। एक्सपोर्ट कर रही है मतलब सेल कर रहे हैं। हम लोग सोच लो इंडियन कंपनी है ए लिमिटेड, हम लोग यूएसए को सामान बेच रहे हैं, तो सेल कितने में कर रहे हैं? हंड्रेड करोड़ में। हम लोग का खर्चा कितना हो जाता है? चालीस करोड़। तो प्रॉफिट कितना हो जाता है? साठ करोड़। टैक्स हम लोग को कितना देना चाहिए? एक बार के लिए हम फुल अमाउंट पकड़े हैं थर्टी परसेंट। थर्टी परसेंट अगर साठ करोड़ पे देना पड़े तो अठारह करोड़ तो हम लोग गवर्नमेंट को टैक्स ही दे दिए। Now A limited wants to avoid this tax. अब हम लोग क्या करेंगे? सोचो, अगर हम लोग इंडियन हैं और यूएसए में सामान बेच रहे हैं तो साठ करोड़ का प्रॉफिट हो रहा है, साठ करोड़ के ऊपर अठारह करोड़ टैक्स देना पड़ रहा है, तो ऑब्वियसली हम लोग कोई ये टैक्स देना चाहेगा नहीं, तो वो इस टैक्स से बचना चाहेगा। तो वो क्या करेगा? A limited will export in a tax free country. तो वो कहाँ बेचना चाहेगा ज्यादा? टैक्स हेवन में, टैक्स फ्री कंट्री में बेचना चाहेगा। B limited which is a hundred percent subsidiary at forty crore selling price. अब वो क्या करेगा? B B limited A limited का हंड्रेड परसेंट सब्सिडियरी है। सब्सिडियरी क्या होता है? मेरा खुद का ही कंपनी है। तो वो उसको कितने में बेच रहा है वो सामान? चालीस करोड़ में। जब वो एक दूसरे कंट्री को बेच रहा था यूएसए को, तब बेच रहा था हंड्रेड करोड़ में। अभी खुद का सब्सिडियरी को बेच रहा है, सब्सिडियरी है मतलब रिलेटेड है, उसका रिलेटेड पार्टी है, उसको वो बेच रहा है चालीस करोड़ में। एक्सपेंस उसका कितना है? चालीस करोड़। तो प्रॉफिट कितना हो गया? नील। तो नो टैक्स लाइबिलिटी, तब उसको कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। इसलिए ऐसा करता है इंसान कि अपना ही रिलेटेड पार्टी को सब कुछ बेचना चाहता है। अब यहाँ पे आता है डीटीएए। डीटीएए क्या है? Double taxation avoidance agreement. Transfer pricing क्या था हम लोग पढ़ लिए। अगर कोई भी पूछता है ट्रांसफर प्राइसिंग क्या है, तो हम लोग का सिंपल भाषा में जवाब होना चाहिए, ट्रांसफर प्राइसिंग तब आता है जब इंटरनेशनल टैक्स, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन होता है। इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन जब हम लोग दूसरे कंट्री के साथ करते हैं और अपना रिलेटेड पार्टी के साथ करते हैं और कम दाम में करते हैं, मतलब अपने कंट्री में अगर डोमेस्टिक सेल कर रहे हैं तो ज्यादा में और फॉरेन में सेल कर रहे हैं कम में, तब ट्रांसफर प्राइसिंग लागू हो जाता है। ट्रांसफर प्राइसिंग लागू होता है तो क्या होता है?
फिर से एक प्राइस निकाला जाता है आर्म्स लेंथ प्राइस से एएलपी से। उसमें क्या बोला जाता है कि तुम जितना रीजन दे रहे हो दाम बढ़ाने के लिए इंडिया में, वो सारा हम दाम माइनस कर देते हैं। फिर जो आ रहा है कम से कम उतना में बेचो फॉरेन में। तुम अगर उतने में भी नहीं बेच रहे हो तो उसके ऊपर हम तुम्हारा अलग से टैक्स लेंगे। वो है ट्रांसफ़र प्राइसिंग। तो आया फिर डीटीएए, मतलब टैक्स पेयर को बचाने का तरीका। मतलब ये तो जो ट्रांसफ़र प्राइसिंग है ये पूरा गवर्नमेंट के फेवर में चला गया, हम लोगों के फेवर में तो था ही नहीं कुछ। तो हम लोगों के फेवर के लिए डबल टैक्सेशन, देखो हम लोगों के ऊपर ना डबल टैक्सेशन लग जाता था। क्या होता है, सोचो हम इंडिया के हैं, हम यूएसए के साथ बेच रहे हैं, यूएसए कोई टैक्स हेवन तो है नहीं, यूएसए टैक्स फ्री कंट्री तो है नहीं, ना वहाँ पे लोअर टैक्स रेट है, तो प्रॉफिट शिफ्टिंग तो हम लोग कर नहीं पाएँगे क्योंकि ना वो टैक्स हेवन है ना लोअर रेट है टैक्स का वहाँ पे। तो अभी हम लोग करेंगे क्या, अगर हम लोग यूएसए के साथ कोई ट्रांजैक्शन करेंगे तो इंडिया में भी हम लोग को टैक्स देना पड़ जाएगा। आरओआर का क्या स्टोरी होता है, अगर फॉरेन में सेल कर रहे हैं तो भी इंडिया में टैक्स दो, और फॉरेन वाला आदमी बोलेगा तुम यहाँ पे सेल किया है, यहाँ पे अक्रू किया है। देखो हम आरओआर का रेसिडेंशियल स्टेटस क्या कहता है, आरओआर को हर हाल में इंडिया में टैक्स देना पड़ता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये आ, वो यहाँ का रेसिडेंट है, और सोर्स और अक्रू कहाँ हुआ है, यूएसए में। तो यूएसए का गवर्नमेंट बोलेगा तुम अक्रू यहाँ पे किया है, मतलब इनकम यहाँ पे किया है, तो हम लोग को टैक्स दो। तो हम अकेले एक ट्रांजैक्शन करने के बाद यहाँ पर भी टैक्स देंगे और अमेरिका में भी टैक्स देंगे, तो ऑब्वियसली हम वैसा ट्रांजैक्शन करेंगे ही नहीं फिर। तो इसलिए डीटीएए निकला कि डबल टैक्सेशन ना लगे। तो इसमें क्या हुआ, सोचो मेरा इंडियन इनकम है 24 लाख रुपीस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है डीटीएए समझो। मेरा इंडियन इनकम हुआ है 24 लाख का, फॉरेन इनकम हुआ है 30 लाख का, मेरा टोटल इनकम कितना हुआ 24 लाख प्लस 30 लाख 54 लाख, ये मेरा टैक्सेबल है। इंडिया में हम लोग टैक्स कैसे कैलकुलेट करते हैं, इंडिया में ढाई लाख तक एग्जेम्प्ट होता है tax, nil. Two lakh fifty thousand से फाइव लाख, मतलब टू लाख फिफ्टी थाउजेंड पे five percent, twelve thousand five hundred, five lakh से टेन लाख बीस परसेंट, तो पाँच लाख का बीस परसेंट एक लाख, दस लाख से फिफ्टी फोर लाख मतलब फोर्टी फोर लाख पे तीस percent, one lakh thirteen lakh twenty thousand, ये प्लस हुआ। यहाँ फोर परसेंट सेस होगा, हम गलती से थ्री परसेंट लिख दिए हैं, उसको फोर परसेंट कर दो, यहाँ पे फोर परसेंट सेस कर दो, तो अभी हम लोग क्या किए, टैक्स लाइबिलिटी निकालनी है one four eight nine eight hundred, क्योंकि सेस चार परसेंट है, वो हम गलती से तीन परसेंट लिख दिए हैं। तो हम लोग का टैक्स कितना आया, fourteen lakh eighty nine thousand eight hundred. India में इतना पे टैक्स देना पड़ेगा। अब फॉरेन में टैक्स कैसे लगता है, फ्लैट थर्टी परसेंट वो लोग टैक्स ले लेते। सोचो, हम एक बार शॉर्ट में बता रहे हैं, अगर हम ये पूरा 54 लाख, ये जो 54 लाख है, अगर ये पूरा इंडियन इनकम होता, अगर ये पूरा इंडियन इनकम हो, मतलब इंडियन इनकम नहीं, इंडिया में मेरा टोटल इनकम कितना है 54 लाख, तो यहाँ का गवर्नमेंट कितना ले लेगा, fourteen lakh eighty nine thousand eight hundred. यहाँ का गवर्नमेंट बोलेगा तुम जितना इनकम किया है उसके ऊपर यहाँ के टैक्स स्लैब के हिसाब से टैक्स दे दो। फॉर अब, अब फॉरेन में कैसे टैक्स लगता, नौ लाख, तो हम कितना, और इंडिया में सोचो टैक्स लगता नौ लाख, सोचो हम एक बार सिंपल फिगर लिए हैं तो हम अठारह लाख तो टैक्स ही दे देते, मतलब रियल में टैक्स आएगा हम लोग का fourteen lakh eighty nine thousand eight hundred, पर हम क्लियर एक अमाउंट दिखाने के लिए समझा रहे हैं, वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड फिगर है इसलिए हम समझा रहे हैं। सोचो तीस लाख पे वहाँ का गवर्नमेंट ले ले मेरे से नौ लाख, यहाँ का गवर्नमेंट ले ले मेरे से नौ लाख, तो हम टोटल कितना टैक्स दे दिए, अठारह लाख। तो हम एक ट्रांजैक्शन करेंगे साठ लाख का, उसमें गवर्नमेंट ले लेगा मेरे से अठारह लाख, तो और इंडिया में भी हम सेम इनकम के ऊपर नौ लाख दे रहे हैं, फॉरेन में भी हम सेम इनकम के ऊपर नौ लाख दे रहे हैं, तो हिसाब से तो हम एक ही इनकम के ऊपर दो बार टैक्स दे रहे हैं। सोचो मेरा तीस लाख ही इनकम है, तो अब क्या होगा, देखो टैक्स चार्ज होता कैसे है, टैक्स दो तरीके से चार्ज होता है, एक सोर्स रूल, एक रेसिडेंट रूल। रेसिडेंट रूल हम सब जानते हैं, जहां के रेसिडेंट हो वहां पे तो टैक्स देना ही होगा, हर हाल में टैक्स देना होगा, ये है रेसिडेंट रूल। और सोर्स रूल क्या है, जहां वो इनकम अक्रू हुआ है वहां पे टैक्स देना होगा। तो एक हिसाब से टैक्स चार्ज हो जाएगा दोनों तरीका से। हम इंडिया के हैं तो रेसिडेंट रूल के हिसाब से टैक्स देंगे। When status decide taxable liability, ROR must pay tax in India if transaction is in foreign. Foreign में हो चाहे जहां हो, इंडिया के रेसिडेंट है तो इंडिया में टैक्स देना होगा क्योंकि हम आरओआर हैं। और अमेरिका वाला बोलेगा तुम तुम अमेरिका से अक्रू किया है तो इंडिया में टैक्स दो, it is taxable, वो भी बोल देगा। तो आएगा double taxation relief. Double taxation relief क्या होता है? अच्छा, डीटीएए क्या होता है? डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस अग्रीमेंट एक अग्रीमेंट है जो इंडिया के साथ बहुत सारे कंट्रीज ने किया है। अप्रॉक्स 50 कंट्रीज, 50 कंट्री ने इंडिया के साथ ये अग्रीमेंट किया है। इस अग्रीमेंट में क्या लिखा है वो हम लोग यहाँ रिलीफ में पढ़ेंगे। इस अग्रीमेंट में लिखा है कि अगर तुम लोग मेरे साथ, जैसे हम लोगों का स्वीडन के साथ है, जापान के साथ है, हॉलमार्क के साथ है, काफी सारी कंट्री के साथ हम लोगों का डीटीएए है, double taxation avoidance agreement India का है और अप्रोक्स पचास कंट्री तक है, ठीक है। तो इस अग्रीमेंट में लिखा क्या है? इस अग्रीमेंट में डबल टैक्सेशन रिलीफ के बारे में लिखा है। कैसा रिलीफ? रिलीफ मतलब आराम। हम लोग को डबल टैक्सेशन से आराम मिल जाएगा। कैसे? दो तरीके का रिलीफ है, एक बाइलैटरल रिलीफ, एक यूनिलैटरल रिलीफ। बाइलैटरल रिलीफ को क्या कवर किया है? सेक्शन 90 और 90 ए। यूनिलैटरल रिलीफ को कौन कवर किया है? सेक्शन 91। बाइलैटरल रिलीफ में क्या होता है? दो कंट्री के बीच में ट्रीटी साइन हुआ है, there is a tax treaty between two countries. और यूनिलैटरल रिलीफ मतलब कोई ट्रीटी साइन नहीं हुआ है, ठीक है, पर फिर भी बिना ट्रीटी के, बिना अग्रीमेंट के हम लोग तुमको रिलीफ देंगे। तो बाइलैटरल रिलीफ क्या है? जिस कंट्री के साथ हम लोगों ने डीटीएए साइन किया है। और यूनिलैटरल रिलीफ क्या है? जहां पे नो डीटीएए, जहां पे कोई डीटीएए साइन नहीं हुआ है। तो यूनिलैटरल रिलीफ में there is no DTAA, bilateral relief में there is DTAA. DTAA है तो क्या होगा? एक टैक्स ट्रीटी साइन होता है दो कंट्री के बीच में, ठीक है। 90 ए में कन्वेंशनल ट्रीटी है, सेक्शन 90 ए में स्पेसिफिक थ्योरी है। एक्चुअली 90 और 90 ए दोनों में कुछ अंतर नहीं है, बस डिफरेंस क्या है, 90 ए में हम लोग जो कुछ पढ़ेंगे 90 ए में उसी के पॉइंट को इलेबोरेट किया है। सेम बात लिखा हुआ है, जैसे 90 में सिर्फ पॉइंट दिया हुआ है, वो पॉइंट का डिटेल पढ़ने हम लोग 90 ए में जाते हैं। तो इससे क्या मतलब हुआ, दोनों में बिल्कुल सेम बात लिखा हुआ है। तो अब हम लोग जा रहे हैं tax exemption method, tax relief method. ये एक ही चीज है। टैक्स एग्जेम्पशन मेथड इन क्या होता है? Tax exemption method, tax relief method दो अलग मेथड है। टैक्स एग्जेम्पशन मेथड में होता है कि बोल देता है तुम्हारा ये इनकम एग्जेम्प्ट है, टैक्स लगेगा ही नहीं, कोई टैक्स दो ही मत। टैक्स रिलीफ मेथड में हम लोगों को लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग, दोनों में जो कम टैक्स आएगा वो देना पड़ेगा। मतलब फॉरेन टैक्स रेट निकालेंगे, फिर average tax rate in India निकालेंगे, मतलब फॉरेन का टैक्स रेट और इंडिया का टैक्स रेट दोनों में जो कम रहेगा, लीस्ट रहेगा, उतना टैक्स लग जाएगा।
और एग्जेम्पशन मेथड में लगेगा ही नहीं। ये आईटीआर में हम लोग को डिस्क्लोजर देना होगा। आईटीआर मतलब income tax return. Income tax return में हम लोग को बोलना होगा कि foreign tax rate are higher than tax rate prevail in India. मतलब इंडिया में अगर 10 परसेंट है तो फॉरेन में 15 परसेंट था, तो हम वो 15 परसेंट वाला टैक्स भर दिए हैं तो हम इंडिया में टैक्स नहीं देंगे। ऐसा हमको अपना आईटीआर में बोल देना होगा। ये हम फॉलो कर रहे हैं टैक्स एग्जेम्पशन मेथड। और टैक्स रिलीफ मेथड में हम इंडिया में ही टैक्स दे रहे हैं पर लोअर ऑफ द फॉलोइंग. अब एक सम है, देखो सम इससे कैसे आता है। मिस्टर ए है, उसका इंडियन इनकम कितना है तीस लाख, फॉरेन इनकम कितना है पंद्रह लाख, और वो फॉरेन कंट्री में टैक्स भी पे कर चुका है तीन लाख, उसको बिजनेस लॉस हुआ है दो लाख का। चैप्टर सिक्स ए में, मतलब जो डिडक्शन का चैप्टर है चैप्टर सिक्स ए, उसमें डेढ़ लाख का उसका डिडक्शन भी है। तो उसका ग्रॉस टोटल इनकम कितना है, नेट इनकम उसका कितना होगा, उसका नेट इनकम होगा आ, सोचो फोर्टी वन इतना, क्यों तीस lakh plus fifteen lakh, forty five lakh, forty five lakh में उसका आ, दो लाख बिजनेस लॉस का उसको डिडक्शन मिल जाएगा। करके देख लो, फोर्टी फाइव लाख माइनस दो लाख, तो उसका इनकम आया फोर्टी थ्री लाख, उससे माइनस मिल जाएगा उसको डेढ़ लाख, तो forty one lakh fifty thousand, ये उसका टोटल इनकम है। उसके ऊपर हम लोग को ये कैलकुलेट करना आता है टैक्स लाइबिलिटी, ढाई लाख तक नील, ढाई लाख से पांच लाख तक पांच परसेंट, पांच लाख से दस लाख एक लाख, दस लाख से forty one lakh fifty thousand तीस परसेंट, तो ninety four lakh nine lakh forty five thousand इतना हुआ। इसका भी तीन परसेंट निकाल लो, गलती से चार परसेंट लिख दिए हैं। One zero five seven five hundred into four percent तो आएगा forty two three hundred, cess आएगा फोर्टी टू थ्री हंड्रेड, उसमें one zero five seven five hundred plus forty two three hundred तो आ जाएगा one zero nine nine eight hundred. हम लोगों का टैक्स लाइबिलिटी कितना आ गया one zero nine nine eight hundred. अब उसको रिलीफ मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। रिलीफ कैसे मिलेगा, नाइन्टी में, नाइन सेक्शन नाइन्टी में हम लोग को ये रिलीफ मिल रहा है। कितना मिलेगा, लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग निकालेंगे। फॉरेन टैक्स रेट कैसे निकलेगा, foreign tax by foreign income into hundred. Foreign में वो टैक्स कितना दिया था, फॉरेन में वो तीन लाख का टैक्स दिया था, और फॉरेन इनकम कितना है पंद्रह लाख, तो three lakh by fifteen lakh into hundred, मतलब फॉरेन में वो ट्वेंटी परसेंट टैक्स दे के आया है। और इंडिया में एवरेज टैक्स रेट कैसे निकलता है, इन यहाँ का जो टैक्स लाइबिलिटी आया divided by total income into hundred, तो ये one zero eight nine two two five को काट कर लिखो one zero nine nine eight hundred One zero nine nine eight hundred divided by forty one lakh fifty thousand into hundred तो आ गया twenty six point five zero percent. तो कितना आ गया? Twenty six point five zero. तो कम टैक्स कहाँ है? ट्वेंटी परसेंट। तो उसको रिलीफ कितना मिल जाएगा? ट्वेंटी परसेंट का उसको रिलीफ मिल जाएगा। मतलब फॉरेन का इनकम कितना है? पंद्रह लाख, उसका ट्वेंटी परसेंट तीन लाख। वो वहाँ जो टैक्स देकर आया है, उसको यहाँ पे उस पर टैक्स नहीं देना पड़ेगा। तो यहाँ हम लोग का टैक्स लाइबिलिटी कितना आया था? ठीक करो, one zero nine nine eight hundred, one zero nine nine eight hundred India में टैक्स देना पड़ रहा था उसको। उस पे बोलेगा गवर्नमेंट तुम जो वहाँ तीन लाख दे के आया है वो छोड़ दो, तो यहाँ पे सिर्फ seven nine nine eight hundred ही दे दो। अच्छा, डीटीएए का मतलब ही है tax treaty. Double taxation avoidance agreement में लिखा ही रहता है tax treaty. It overrule IT act. Overrule का मतलब देखो, इनकम टैक्स एक्ट में लिखा है, इंडिया में इनकम टैक्स एक्ट में सिंपली क्या लिखा है? इसमें सिंपली लिखा है हम लोग जितना इनकम करेंगे उसके ऊपर यहाँ के स्लैब के हिसाब से हम लोगों को टैक्स देना पड़ेगा। पर अगर हम लोग ट्रीटी साइन कर लेते हैं तो बीच में रिलीफ आ जाता है। रिलीफ का बेनिफिट जो है ये हमारे इनकम टैक्स एक्ट में नहीं लिखा हुआ है, ये इंटरनेशनल टैक्सेशन में लिखा हुआ है। इनकम टैक्स एक्ट सिंपली यही बोलता है हमको कोई मतलब नहीं है, तुम जितना भी इनकम करोगे इंडियन टैक्स स्लैब के हिसाब से तुमको टैक्स देना पड़ेगा। पर डीटीएए पिक्चर में आकर इनकम टैक्स को ओवर रूल कर देता है और डीटीएए बोलता है कि देखो तुम्हारा IT act बोल रहा है कि उतना टैक्स लेना है, पर दूसरे कंट्री के साथ भी ट्रांजैक्शन हुआ है इसलिए तुम कुछ रिलीफ दे दो। तो हमेशा याद रहे डीटीएए ओवर रूल करता है IT act को। तो कहीं पे भी अगर लिखा है कोई केस स्टडी में कि IT act में ऐसा होता है पर अग्रीमेंट में ऐसा होता है, तो हम लोग कौन सा फॉलो करेंगे? हम लोग का हमेशा आंसर होगा अग्रीमेंट फॉलो करेंगे। अब पढ़ रहे हैं 91, तो 90 में पढ़ लिए हम लोग। अगर अग्रीमेंट साइन हुआ है तो हम लोग वैसा करते हैं। अब यूनिलैटरल रिलीफ है, यूनिलैटरल रिलीफ है तो एग्जेम्पशन मेथड नहीं है, इसमें सिर्फ एक ही है रिलीफ, वो रिलीफ मेथड। तो हम लोग क्या समझ रहे हैं पढ़कर कि यूनिलैटरल हो या बाइलैटरल हो, सिर्फ थियोरेटिकल डिफरेंस है, सम करने में कोई डिफरेंस नहीं है। बाइलैटरल रिलीफ में हम लोग वही यही फॉलो कर रहे थे, least of the following, foreign tax rate और average tax rate in India, whichever is lower. Unilateral relief में भी हम लोग यही फॉलो कर रहे हैं, तो सम्स करने में कोई चेंजेस नहीं है। थ्योरी में लिखते हैं हम लोग यूनिलैटरल रिलीफ में कोई अग्रीमेंट साइन नहीं हुआ है, फिर भी वो लोग ये रूल कर देते हैं। बाइलैटरल में डीटीएए साइन होता है।
बाईलैटरल रिलीफ का दो मेथड है, exemption method, relief method. Unilateral relief का कोई मेथड नहीं है, यही मेथड है सिर्फ रिलीफ मेथड। सम्स देखो इसके ऊपर कैसे देगा। A, a resident Indian 28 years has derived the following income for the previous year to the assessment year 2021. Income profession, हम लोग इनकम फ्रॉम वो फ्रॉम होगा, income from profession five lakh ninety four thousand, हम लोग प्रोफेशन से अर्न किए हैं इतना। Share income from a partnership firm in country X, tax paid in country X for this income is equivalent Indian rupees of 8,000. हम लोग एक कंट्री एक्स कोई दूसरा कंट्री है, वहाँ पे हम लोग कुछ अर्न किए थे, कितना 40,000 वहाँ से हम लोग अर्न किए थे, और वहाँ पे हम लोग टैक्स देकर आए हैं 8%, जो कि 20% है, 20% टैक्स रेट टैक्स देके आए हैं। Commission income from concern in country Y, हम लोग कंट्री वाई से कमीशन अर्न किए हैं और वहाँ पे 5% टैक्स देकर आए हैं, और इनकम कितना, कमीशन कितना अर्न किए हैं 30,000, उसके ऊपर 5% टैक्स पे करके आए हैं। Interest from scheduled bank on FDR, FDR मतलब foreign depository receipt, 58,000। He wishes to know whether he is eligible to any double taxation relief. ये पूछना चाहता है कि इसको क्या कोई डबल टैक्सेशन रिलीफ मिलेगा, and if so its quantum, अगर मिलेगा तो कितना मिलेगा। India does not have any DTAA, हम लोगों का उस कंट्री के साथ कोई साइन किया हुआ नहीं था अग्रीमेंट। फिर भी हम लोगों को देखो सम करना तो हम लोग को आता ही है। इंडियन इनकम क्या है, जो प्रोफेशन में वो कमाया था five lakh ninety four thousand और शेड्यूल बैंक इंडिया का था 58,000। टोटल उसका इंडियन इनकम कितना हुआ six lakh fifty two thousand. Foreign income वो कितना किया था, एक बार 40,000 एक बार 30,000, मतलब टोटल 70,000। तो टोटल इनकम उसका कितना आया seven lakh twenty two thousand. इसका टैक्स लाइबिलिटी कैलकुलेट करना तो आता ही है। 2.5 लाख तक कोई टैक्स नहीं, 2.5 लाख के ऊपर 5% और इसके ऊपर 20%, इसके ऊपर 4% सेस ऐड हुआ, उसको टैक्स कितना देना है five lakh fifty nine thousand one hundred seventy six, पर उसको रिलीफ मिल जाएगा 91 में। हम 91 क्यों यूज किए, क्योंकि सम में ऊपर बोल दिया था दो कंट्री के बीच में कोई डीटीएए साइन नहीं हुआ है। अगर साइन नहीं हुआ है तो यूनिलैटरल रिलीफ है। यहाँ पे सेक्शन से पता चलेगा कि यूनिलैटरल रिलीफ मिल रहा है क्योंकि 91 सेक्शन है। अब कितना रिलीफ मिलेगा देखो, नीचे आना होगा। हम लोग को एवरेज टैक्स रेट निकालना होगा। एवरेज टैक्स रेट मतलब इंडिया का। इंडिया में हम लोग टोटल टैक्स कितना दे रहे हैं? Fifty nine thousand one hundred seventy six और टोटल इनकम कितना था? सेवन लाख ट्वेंटी टू मतलब इंडिया का टैक्स कितना था? Eight point two percent foreign का दो टैक्स था, एक ट्वेंटी एक फाइव परसेंट दोनों में भी अगर ले, पहले एक्स के साथ देखो। एक्स के साथ लोअर कौन सा है? एट पॉइंट टू ज़ीरो तो एक्स का जो इनकम था फोर्टी थाउज़ेंड उसके ऊपर एट पॉइंट टू परसेंट का रिलीफ मिलेगा। और वाई का, का कितना था? तीस परसेंट उसके साथ लोअर कौन सा है? फाइव परसेंट तो वाई में हम लोग को रिलीफ मिल जाएगा पाँच परसेंट का। तो टोटल रिलीफ मिल रहा है फोर सेवन एट ज़ीरो तो हम लोग गवर्नमेंट को अल्टीमेटली पे कितना करेंगे? Five four three nine six अब देखो question two Kalpesh Kumar is musician deriving income 75,000 from concert performed outside India. हम लोगों ने इनकम डिराइव किया है इंडिया के बाहर से 75,000. Tax on 10,000 was deducted at source in the country where the concerts were performed. उन लोगों ने जब हमें पेमेंट किया तो टैक्स काट के पेमेंट किया मतलब हम लोगों से टैक्स ले लिया तो हम लोगों ने बाहर टैक्स दे दिया है ten thousand. India does not have any DTAA with that country. जो भी कंट्री का बात हो रहा है उस कंट्री के साथ हमारा कोई अग्रीमेंट नहीं था। His income in his in his income in India amounted to eight lakh twenty five thousand. और इंडियन इनकम कितना वो आदमी करके रखा है? Eight lakh twenty five thousand. Compute tax liability for assessment year 2021, assuming he has deposited 1 lakh in PPF, 50,000 in LIC and medical insurance premium in respect of his father 20,000. इसका टैक्स लाइबिलिटी कंप्यूट करो और ये समझ लो कि पीपीएफ में ये एक लाख डाला है, एलआईसी में ये फिफ्टी थाउज़ेंड डाला है और मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम ये भरा है अपने फादर का ट्वेंटी थाउज़ेंड। तो सबसे पहले हम लोग इसका टोटल इनकम कंप्यूट करेंगे। तो फॉरेन इनकम इसका कितना था? Seventy five thousand. Income earned in India कितना था? Eight lakh twenty five thousand. Total इसका ग्रॉस टोटल इनकम कितना था? नाइन लाख। उसमें इसको डिडक्शन मिलेगा एटी सी में। एटी सी हम लोग लास्ट क्लास में पढ़े थे। पीपीएफ का एक लाख और एलआईसी का प्रीमियम भरने का पचास हजार। एटी सी में मैक्सिमम वैसे भी डेढ़ लाख मिलता है तो इसको पूरा डेढ़ लाख मिल गया। एटी डी है मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम, हम लोग लास्ट क्लास डिडक्शन में पढ़े थे, और मैक्सिमम मिलता है पचास हजार तक फादर का, तो ये तो बीस हजार ही है, इसलिए बीस हजार का मिला। टोटल डिडक्शन मिला एक लाख सत्तर हजार, तो टोटल इनकम कितना हो गया? Seven lakh thirty thousand. Tax liability निकालना हम लोग को आता है, ढाई लाख तक एग्जाम, ढाई लाख से पांच लाख उतना, पांच लाख से seven lakh thirty thousand, forty six thousand, cess add किए टैक्स लाइबिलिटी आ गया। रिलीफ इसमें नाइन्टी वन में मिलेगा क्योंकि यूनिलैटरल रिलीफ है। अभी कितना मिलेगा?
Average rate of tax in India ये निकालेंगे हम लोग। तो टैक्स कितना था? Eight zero four eight zero divided by total income कितना था? टोटल इनकम था हम लोगों का सेवन लाख थर्टी थाउज़ेंड। तो उस हिसाब से इसका इंडियन टैक्स आ रहा है eight point three three percent. Foreign में ये फॉरेन में टैक्स दिया था दस हज़ार का, इनकम था इसका सेवेंटी फाइव थाउज़ेंड, तो वहाँ टैक्स देकर आया था ये thirteen point three three percent. Lower कौन सा है? एट पॉइंट थ्री थ्री, तो इसको रिलीफ मिल जाएगा एट पॉइंट थ्री थ्री का, that is six two four eight का। तो ये इंडिया में टैक्स देगा फाइव फोर फाइव नाइन टू। अगर राउंड ऑफ करके आंसर देना है तो nearest of ten, that is five four five nine zero. देखो क्वेश्चन सिक्स में हम लोग को बोल रहा है कि हम लोगों का पूरा क्लियर है, सिर्फ टैक्स लाइबिलिटी में रिलीफ कैसे मिला ये अनक्लियर है। तो हम लोगों का जो ये है टैक्स लाइबिलिटी मिलते वक्त इसमें हम लोगों का फिफ्टी थाउजेंड एग्रीकल्चरल इनकम वाला है और फिफ्टी थाउजेंड ये एक्स से जो हम लोग एग्रीकल्चरल इनकम किए फिफ्टी थाउजेंड वो है।
हाँ।
रॉयल्टी इनकम किए थे हम लोग फिफ्टी थाउजेंड, जिसके ऊपर हम लोग डिडक्शन ले चुके थे ढाई लाख का, two lakh fifty three lakh का हम लोग डिडक्शन ले लिए थे। तो टैक्सेबल इनकम कितना बचा? टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो फिफ्टी थाउजेंड था हम लोगों का एग्रीकल्चरल और टू लाख फिफ्टी थाउजेंड है रॉयल्टी, टोटल आ गया थ्री लाख। उसके ऊपर दस परसेंट देंगे क्योंकि इसका टैक्स रेट कम है। देखो क्वेश्चन वन, क्वेश्चन वन में दिया है X a resident both in India and Malaysia in previous year 1920। X दोनों कंट्री का रेसिडेंट है, इंडिया का भी रेसिडेंट है, मलेशिया का भी रेसिडेंट है। Owns immovable properties including residential house at Malaysia and India. दोनों जगह ही उसका रेसिडेंशियल हाउस भी है, मतलब दोनों जगह वो रहता भी है। He has earned income of rupees 50 lakh from rubber estates in Malaysia during the previous year 1920. उसका कोई रबड़ में प्रॉपर्टी होगा, उससे वो मलेशिया में 50 लाख अर्न किया है। He also sold some property in Malaysia resulting in STCG of rupees 10 lakh during the year. Malaysia में वो अपना कुछ प्रॉपर्टी बेचा है जिसके ऊपर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन भी लगा है 10 लाख रुपया। मलेशिया में ही रबड़ से भी इनकम किया है, मलेशिया में ही प्रॉपर्टी भी बेचा है। X has no permanent establishment of business in India. उसका इंडिया में कोई परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट नहीं है, मतलब वो ना तो यहाँ पे होली और पार्टली बिजनेस नहीं करता वो इंडिया में। फिर लिखा है however he has derived income of rupees 10 lakh from property let out in India. पर इंडिया में वो घर अपना let out करके रखा है, वहाँ से वो 10 लाख अर्न करता है। And he has a house in Lucknow where he stays during his visit to India. और ऊपर बोला था उसका इंडिया में खुद का घर है, वो घर उसका लखनऊ में है जहाँ वो रहता है।
DTAA between India and Malaysia provides that individual is a resident of both the contracting state. DTAA में लिखा है कि वो दोनों ही कंट्री का रेसिडेंट है और कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट में है, मतलब अभी भी वो है, मतलब इंडिया और मलेशिया के बीच में अग्रीमेंट है और वो दोनों ही अग्रीमेंट वाले कंट्री का रेसिडेंट भी है। Then he shall be deemed to be resident of the contracting state in which he has permanent home available to him. तो वो दो ज-, सभी मतलब दोनों जगह का वो मान लिया जा रहा है रेसिडेंट, परमानेंट होम है उसका। If he has permanent home in both the contracting state, यहाँ स्टेट बोल रहा है इंडिया और मलेशिया को, अगर दोनों ही जगह उसका परमानेंट होम है, he shall be deemed to be a resident of the contracting state, तो वो दोनों जगह का ही रेसिडेंट है। बिना मतलब एक ही बात को बड़ा करके बोल रहा है, केस स्टडी है क्योंकि ये। With which his personal and economic relation are closure. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको अंडरलाइन कर लो। जहाँ पर भी पर्सनल एंड इकोनॉमिक रिलेशन होगा उसको बोलते हैं centre of vital interest. You are required to state with reason where the business of income X arising in Malaysia and capital gain in respect of sale of property situated in Malaysia be taxed in India. वो मलेशिया में दो इनकम किया था, एक रबड़, रबड़ स्टेट से किया था, मतलब बिजनेस इनकम किया था, और एक शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन किया था। तो वो बिजनेस इनकम और कैपिटल गेन क्या दोनों इंडिया में टैक्सेबल होगा? The fact of the question are taken from CIT versus PVAL, uh, Kulangan Chettiar 2004 Supreme Court. ये सुप्रीम कोर्ट में ये फैसला हुआ था। X has permanent home in India, home in India, both India and Malaysia. X का परमानेंट होम है इंडिया और मलेशिया में। He does not have any permanent establishment of business in India. पर उसका कोई परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट नहीं है बिजनेस का इंडिया में। He has rubber estate in Malaysia. उसका जो रबर स्टेट है मलेशिया में है। According to DTAA provision, DTAA provision में क्लियरली लिखा है X personal and economic relation are closer. X का पर्सनल और इकोनॉमिक रिलेशन क्लोजर है। Hence X shall be deemed to be resident of Malaysia. तो एक्स मलेशिया का भी रेसिडेंट है। Agreement provision are more beneficial to X. यहाँ इनकम टैक्स में और अग्रीमेंट में दोनों में हम लोग किसको साथ देंगे? अग्रीमेंट को। Thus X is not liable to pay in income tax on business income and capital gain arising in Malaysia. क्यों? क्योंकि मेन बात क्या था, परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट इंडिया में होता है तभी बिजनेस का टैक्स इंडिया में लगता है, हम बहुत पहले बोल दिए, तो बिजनेस इनकम पे टैक्स नहीं देगा। और दूसरा बात क्या है, जहाँ के साथ, जहाँ भी कंट्री के साथ हम लोगों का पर्सनल और इकोनॉमिक रिलेशनशिप क्लोजर रहता है, वहाँ का हम लोग टैक्स फिर अगर वहाँ दे दिए हैं तो यहाँ नहीं, वहाँ इनकम किए हैं तो अपने कंट्री में इंडिया में टैक्स नहीं दे।